नमस्का, मैं होसासी आयो जार्खन की टॉप 25 पर मोख खबर जानते हैं जार्खन में सुखार सेंडी पटने के लिए बैकल्पी खेती पर जोर मंत्री जार्खन के क्रिसी पसुपालान एवं साकार्था विभाग के सचीव अबु, बककर, सिदिकी ने सुखार जैसी इथिती सेंडी पटने के लिए सभी जीलों को बैकल्पी खेती के लिए क्रिस को के बीच परचार परसार करने का निर्देश दिया है इसके साथ ही सभी पताधिकारियों को किसानों को इसे निपटने के लिए हर संबव सहायता करने का निर्देश्टिया वे जीला क्रिसी पताधिकारियों के साथ राजे में सुखे जैसी उत्पन इस्थिती पर वर्चुल मोड में समिक्षा बेटा कर रहे थे बतादे राजे में अभी तक 50% ही बर्षा पात हुई है और धान की रूपनी मात्र 15% तक ही हो पाई है जार्खन के क्रिसी सचीव ने सभी जीलों को बर्तमान इस्थिती पर लगातार नजर बनाए रखने और उपायुद की अध्यक्स्ता में टास्क फोर्च बनाने का भी निर्देश दिया है बाईक से सराब भठ्य धवस्त करने पहुँचे मंत्री बिहार में सराब बन्दी के बाद हजारी बाग जीले का चोपारान परखन्ट एक बड़े सराब उतपादक केंडर के रूप में उभरा हाई यह नाजारा देखने के लिए सिक्छावा मख देनी सेद मंत्री जगनात महतर अभीवार को अति उग्रवात प्रभावीत भगहर गाव पहुँचे यहां गाव हजारी बाग जीला मुक्याले से सुदूर जंगल पहार में बसा हाई बता दे बाइक से गाव पहुँच मंत्री ने भगहर पैंचायत के परसातरी में अवैद सराब निर्मान में लगी दरजनों भटियों को देखकर मंत्री दंग रह गए बड़े प्रमाने पर त्यार की गई सराब भी देखी चिंता जाही करते हुए ततकाल सभी भटियों को तोड़ने और निर्मित सराब को नश्ट करने का आदेश दिया मौके पर मौजूद उत्पात विभाग के कमिशनर संजय मेहता तथाबन विभाग के अदिकारियों को उन्होंने जम कर फटकार लगाई कांग्रेस के तीनों विधायक निलंबीत पार्टी ने दर्ज कराई प्राथमी की पचिम मंगाल के हाबडा से नगदी के साथ पकड़े गए जार्खन कांग्रेस के तीनों विधायकों से पूस्तास के बाद पूलिस ने रब्वी वार दो पर गिरफतार कर लिया इनके वाहन में सवार दो और लोग भी गिरफतार किये गया उधर जार्खन कांग्रेस प्रभारी अविनास पंडे ने तीनों विधायकों को पार्टी से निलंबित कर दिया है इतना ही नहीं पार्टी ने खुद अपने विधायकों पर आस्थानी थने में प्राथमी की भिदर्ज गराई है इन विधायकों में डाक्टर इर्फान अंसारी, नमन बिक्सल और राजेस का ख़प सामिल है बता दे कुलकाता पुलिस ने इस मामले की जाँच CID को सब दिया है अब CID इनसे पोच्टार्च करेगी जारखन में नौ साल में सबसे कम बारिश जारखन में इस वर मानसुन रितु के पहले दो महीनों के दोरान पिछले नौ साल की तुलना में सबसे कम बारिश हुई है इस वज़ास से राजे सुखे जैस्टि इस्थिति में पहुँच रहा है इस्थिती की कम भीरता पर विचार करते हुए जर्खन विधान सभा की कारे मंत्र ना समीती ने इस मामले पर सोमवार को विशेस चर्चा आयोजित करने का फासला किया है जारखन बिधान सभा के अध्यक्स रवींद रात महतो ने कहा है कि समिती ने सुकृभार को कम बारिस की पिषट भूई में किसानों और खेती की थिती को समझने के लिए बिसेस चरचा करने का फैसला किया या किसानों के दर्द को कम करने के लिए समधान निकालने का भी पर्यास करेगी मन की बात में जारखन के गोमो रेलवे एस्टेशन का जिक्र पी एम मोदी ने अपने मन की बात कारकर में धनबाद के गोमो रेलवे एस्टेशन का जिक्र गिया देश में चल रहे आयादी के अमरित महोसों के तहत गोमों के नेताजी सुभा चंद्र बोस रेलवे स्टेशन की चर्चा की कहा कि आजादी के समय नेताजी ने अंग्रेजों को चाकमा दिये थे नेताजी की कई यादे गोमों से जुड़ी है धनबात का गोमो एस्टेशन अपने साथ ऐसे घटना क्रम को जोड़े हुए है जिसे महानिस क्रमन कहा जाता है बता दे गोमो एस्टेशन की कहानी सुभाः चंद्रबोस से जुड़ी है यही ओस्टेशन है जहां से सुभाः चंद्रबोस निकलते तो कभी अंग्रेजों के ह नहीं आए। पाँच आरोपी दस दिनों की पुलिस हिरासत में पचेम बंगाल के ग्रामीन हावडा के पंचला में वाहन जाज के करम में बेहिसाबी नगती के साथ सन्निवारात को हिरासत में लिये गया जारकन के तीन कांग्रेस बिधायक सहीद पांच आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया है रब्विवार को इन्हें हवडा की अदालत में पेस किया गया अदालत ने इन्हें दोह दिन की हिरासत में भेजने का निदेश दिया इसके साथ ही जाच का जीमा CID को सोपा है आपको बता दे कि इनके पास से करीब 49,37,300 रुपे बरामत किये गए थे इन आरोपियों में जामतरा के विधायक इर्फान अंसारी, खिजरी विधायक राजस कक्छाप, कोले वीरा विधायक, नमन, बिकसल, कोगाडी, कुमार परतीक और चंदन कुमार सामिल है जारखन का पहला कोले जहां हर स्टुडेंट को 2,00,000 रुपे का एंसुरेंस बिनोध भिहारी महतो कोईलांचल विश्वविद्याला का पिके राय मेमोरियल कॉलेज, राज का पहला कॉलेज बना, जिसने अपने स्टुडेंट का एंसुरेंस कराया है कॉलेज की ओर से स्टुडेंट का 2,00,000 रुपे का एंसुरेंस कराया गया है इसके साथ हिराज्य में एक मात्र कॉलेज है जहां पर टेक्स्टाइल पाथवे का निर्मान किया गया है जो कॉलेज को अलग सिरेनी में खड़ा करता है बता दे फिकेराज में मेमोरियल कॉलेज में इसी सत्र से आमीन की पढ़ाई सुरू होगी या जनकारी कॉलेज परचार या डाक्टर बिके सिना ने दी उन्होंने बताया है कि इस कोर्स की पढ़ाई बेवसाइक पाठकरम के तहौत वह इसी सत्र से लागू हो रहे एन इपी से जोड़ कर शुरू किया जाएगा बताया गया कि कोर्स का सिलेबस तयार कर लिया गया है इसके लिए 30 सीट रखी गई है जबकि कोर्स के लिए एसी और एस्टी चात्रों के लिए 14,000 और समाने चात्रों के लिए 15,000 फिस निधारित की गई है उडिशा भासा से मैट्रिक वा इंटर पास करने वाले 30 स्टुडेंट समानित मैट्रिक वाइंटर की परिक्षा में उडिसा मात्रू भासा विशाय के साथ पास करने वाले विद्यार्थों को उतकल समीलनी की ओर से समानित किया गया कारकरम में मुख्याती थी के रूप में उपस्तित खार्शावा थाना परभारी पिट्टू महता राजगी पलस टू उच भी द्याले खार्शावा है के पूरू परचार कमाक्षा पर साथ उपस्तित थे पलामू में डीजल से महांगा है किरोसिन तेल जन्बित्रन प्रनाली की दुकानों से गरीब परिवार को मिलने वाला किरोसिन तेल जहारखन में डीजल से भी महांगा हो गया है बतादे बर्तमान में तेल डीपो में इसकी कीमत 101 रूपे प्रती लीटर तक पहुँच गई है इस कारण PDS दुकानदारों ने किरोसिन का उठाव बंद कर दिया है वहीं उभोकताओं ने भी कीमत बढ़ने के कारण किरोसिन लेना बंद कर दिया अप्रेल 2021 से सरकार ने किरोसिन पर सबसीटरी बंद कर दिया तब से गरी उभुकता के घर से किरोसी नदारत हो गया है जारखन में स्थाप काटने से तीन लोगों की मौत दो की हालत नाजूक जारखन के गुमला सिम्टेकाव सराय के लामे सर्पदंस से तीन लोगों की मौत हो गई है वहें दो लोगों की हालत नाजूक है इलाज करने के बज़ा जार फुक के चकर में दो लोगों की मौत हो गई है जबकि इलाज की दुरान एक महिला की मौत हो गई बता दे जार फुक के चकर में पढ़ने की जगा तत्काल अस्पताल पहुंचे इसे मरीज की जानबच सकती है गुमला परखंड के दो गाओं में तीन लोगों को सांप ने डास लिया जिसमें पिता पुत्रोवा एक अन्य ब्यक्ति सामिल है सांप डासने से पुत्र की मौत हो गई जबकि पिता के स्थिती गंभी रहा है हजारी बाग के भगहर में खुलेगा हाई स्कूल जारखन के सिक्षा सा उत्पात एवमक दिनिसेद मंत्री जगनात मतर अभीवार को हजारी बाग जी लेके चौपारन के चत्रा रोड इसीद बिधायक उमा संकर अकेला के अवास पर पहुँचे इस दरान जगनात मतों ने कहा है कि भगहर पंचायत को 15 दिनों में सराब मुक्त बनाए इस्पेसल टीम का गठन कर सराब बनाने वाले बेचने वालों के साथ सकती से पेस आए इस दरान कई अवैद सराब भटियों को पूलिश ने नस्ट किया मंत्री जगनात मतों ने घोसना किया है कि पंचायत में हाई स्कूर जल्द खुलेगा पढ़ने के लिए बच्चों को बाहर नहीं जाना पड़ेगा बता दे अजारी बाग के चौपारन की भगहर पंचायत जाने के नाम पर प्रसासन के पाप फूलने लगते थे वहार अभिवार को मंत्री जगनात मतों पहुचे उनके साथ बिधायक उमा संकर भी मौजूद थे बाबुलाल पाप शिपाने के लिए जोटी प्रत्मेकी कांग्रेस के तीन बिधायकों के पास से बरामत पैसे और इस तंदर में जारखन में कांग्रेस बिधायक अनूप सिंग द्वारा दर्ज कराई गए फायार पर भाजपा बिधायक दलकिनेत बाबलन मरांडी ने प्रोसा नहीं है यह अपने बिधायकों के पास भरस्टा चार कुकर्मों को छिपाने का पर्यास कर रहे हैं मरांडी ने कहा है कि कांग्रेस के तीन बिधायकों के बंगाल में पैसे लेकर पकड़े जाने से देश दुनिया में जारखन राज सरमसार हुया है उन्होंने इस परकरन की जांच इंकम टेक्स वा इड़ी से कराने की मांग की है कहां इंकम टेक्स वा इड़ी पैसे देने वाले के सुरोत की भी जांच कर खुलासा करें ताकि परदे के पीछे की सचाई सामने आए हमन्त सरकार गिराने की थी पलानिंग कांग्रेज के प्राथमी की में दावा जारखन परदेश कॉंग्रेश कमिटी के अध्यक राज़ ठाकूर और कांग्रेश बिधायक दलकनेता अलम गीर अलम ने पोलकाता में पैसों के साथ गिरपतार कांग्रेश के तीन बिधायकों क लेकर फिरस कॉन्फिरेंस करदावा किया है कि जारकंड केहमन सरकार को गिराने के लिए कांग्रेस बिधायकों को 10-10 कोड़ों रुपए देने का परलोभन दिया गया था इसके पक्ष में उन्होंने कांग्रेस बिधायक अनुप सिंग की और से दर्ज प्रत्मी की कहावाला भी दिया नेतावों ने कहा है कि या खटना दुखद होने के साथ साथ निंदिनिये भी है पूरे देश में गैर भाजपा सरकारों को इसी प्रकार से गिराया जा रहा है मद्य परदेश महराष्ट आदी राज्यों का उन्होंने उधारन भी दिया इसके साथ ही उन्होंने अनुप सिंग की और से दर्ज प्रत्मी की कहावाला भी दिया जिसमें उन्होंने बिधायकों को 60-60 को रुपे देने की बात बताई है सावन में भी गढ़वा जिले के लोग सूखे की स्थिती जहल रहे है कम बर्सा होने से खेती बरबाध हो गई है बर्सा नहीं होने से परसान लोगों ने मेढ़वार की सादी करा रहे है ताकि इंद्र देव वार्षा कराए ताथा लोगों को रहात मिल सके यहां मन्याता है कि मेढक मेढकी की साधी कराने से वार्षा होती है इसी मन्याता पर चलते हुए रभिवार को गढ़वा जी लेके चीनिया में ग्रामिनों ने धूम धाम से मेढक मेढकी की साधी पूरे अ इनमें कई जीलों के सिविल सर्जन तथा आपर मुक्स चिकिस्टा पदाधिकारी भी सामिल हैं। कुछ सिविल सर्जनों को अस्थनांत्रीत करते हुए स्वास्त निदेशाले में उप निदेशक के पत पर अस्थापित किया गया है। वही स्वास्त विभाग ने इस समध में इस उतना जारी कर दिया है। विभाग के परधान सची वर डीजीपी को भी भेजी गई है। नई दर लागू हो जाएगी। स्टांप और निवन्थन सुल्क में बढ़ोत्री के कारण अब आपको जीले के ग्रामीन चेत्रों में जमीन मकान के कीमत में 5-10% तक अधिक कीमत देनी होगी। इसको देखते हुए हिनु एम मुरबादी ज्थीत अवन निवन्थक कर्याले में अने दिनों के पेक्चा प्रपटी अधिक रईश्ट्री हुई। देर साम तक दोनों रईश्ट्री कर्याले में भील लगी रही। रणवे पर दोड़ाया गया जिस स्पीट से विमान उतरते या उड़ान भरते हैं। ए ए आई की टीम ने विशेश फ्रिक्षन टेस्टिंग कार को 95 किलोमेटर प्रति घंटा और अलग-अलग स्पीट में चलाकर टेस्टिंग की और सब कुछ सही पाया। पूर्वी सिंग्भू उपायुक्त ने महिलाओं के साथ धान रोपती नजर आई। छार्खन के पूर्वी सिंग्भू जीले के उपायुक्त बीजिया जाधाओं ने नक्सल परवावी छेत्र गुंडा बांध के से पूरा गाओं में ग्रामिन महिलाओं के साथ खेत में धान रोपती नजर आई। उपायुत कीचल की परवाव किये बिना खेत में उतर आई और ग्रामिन महिलाओं के साथ धान रोपने लगी। इस दोरान उन्होंने धान की रोपनी कर रही महिला किसानों का उत्सा बढ़ाया और कहा कि देश के अनदताओं को नमन जिन से हमें अनप्राप्त होता है।